प्यारे बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो आज हम देखने वाले हैं चैप्टर नंबर टू का क्वेश्चन और आंसर। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, ये रहा आपका बच्चों पहला क्वेश्चन। इसमें क्या लिखा है कि are the sentences right और wrong, rewrite the wrong ones. यानी आपको बताना है कि ये जो यहाँ पे सेंटेंस दिए गए हैं ये सही है या फिर गलत है, और जो गलत सेंटेंस रहेंगे ना उन्हें आपको सही करके लिखना है। तो पहला सेंटेंस है कि Brazil is mainly located in the southern hemisphere. इसमें बोला गया है कि जो ब्राजील है ना वो मेनली लोकेटेड है सदर्न हेमिस्फीयर में। तो क्या ये बात सही है या फिर गलत है? तो देखो मैं आपको बताऊँ अगर, तो ये हमारा अर्थ है और ये हो गया इक्वेटर। इक्वेटर क्या करता है, अर्थ को दो हिस्सों में बांट देता है, एक तो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, दूसरा हमारा सदर्न हेमिस्फीयर। तो ब्राजील कहाँ पर लोकेटेड है, मैंने आपको इसका लोकेशन बताया था, बोलो यहाँ पर कहीं पर लोकेटेड है, यानी कि मेनली वो कहाँ पर है, सदर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है। तो इसीलिए ये वाला स्टेटमेंट आपका एकदम सही हो जाएगा, गलत होने का इसमें कोई चांस नहीं है। नेक्स्ट है कि Tropic of Capricorn passes through the middle of India. अब इसमें क्या बोला है कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है ना वो मिडिल ऑफ इंडिया से पास होता है, यानी इंडिया के बीच से पास होता है। क्या ये बात सही है? देखो ये हमारा अर्थ है, अब अर्थ के बीचों बीच ये लाइन हो गई होती है जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इक्वेटर कहते हैं। फिर उसके बाद इसके ऊपर होता है हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, नीचे होता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। तो इंडिया कहाँ पर आता है जानते हैं ना, इंडिया आता है भाई इधर, इधर आता है हमारा इंडिया, ओके। और इंडिया के मिडिल से होकर के जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ना कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। इसलिए ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो सही स्टेटमेंट क्या होगा कि Tropic of Cancer passes through the middle of India. यहाँ पे ट्रॉपिक आएगा, देखो ट्रॉपिक <laughs> यहाँ से गायब हो चुका है, कोई बात नहीं मैं लिख देती हूँ, ठीक है। ये देखो यहाँ पे आएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, हाँ देख लेना। चलो आगे बढ़ते हैं, next one, the longitudinal extent of Brazil is less than India. यहाँ पर बोला गया है कि जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है ना वो ब्राजील का कम है इंडिया से। तो बच्चे ये बात गलत है। देखो ब्राजील का लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन ज्यादा है, ठीक है, एज कंपेयर टू इंडिया, तो इसीलिए ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। Longitudinal extent of Brazil is more than India, okay. Next है कि equator passes through the northern part of Brazil, यानी कि जो इक्वेटर है ना वो ब्राजील के नॉर्दर्न पार्ट, नॉर्दर्न पार्ट मतलब नॉर्दर्न वाले हिस्से से पास होकर के जाता है। इज इट राइट और रॉन्ग? तो देखो मैं आपको बता दूं, ये हमारा पृथ्वी, यहाँ पे कहीं पे ब्राजील आता है और ब्राजील का जो नॉर्दर्न वाला हिस्सा ना वहां से ये इक्वेटर पास होता है, तो ये बात एकदम सही है, इसीलिए ये वाला स्टेटमेंट हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि Brazil has a coast line along the Pacific Ocean, यानी ब्राजील की जो कोस्ट लाइन है वो, वो पैसिफिक ओशियन के साथ में है क्या? ना भाई, वो तो हमारा अटलांटिक ओशियन के साथ में है, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, रॉन्ग। सही स्टेटमेंट क्या होगा कि Brazil has a coast line along the Atlantic Ocean, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पे बोला गया है कि पाकिस्तान क्या है, नेबरिंग कंट्री है to the south east of India. तो पहले मैं आपको बताऊं, मान लो ये है हमारा भारत, ठीक है, और पाकिस्तान कहाँ पर आता है भाई? भारत के ये वाले हिस्से में हमारा पाकिस्तान आता है, दिस पार्ट में, ठीक है, ये वाले पार्ट में। तो ये कौन सा वाला साइड होगा, चलो देखते हैं। ये ऊपर वाला होता है दोस्तों नॉर्थ, नीचे वाला साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ठीक है। तो पाकिस्तान इस वाले हिस्से में आ रहा है, यानी कि नॉर्थ वेस्ट में आ रहा है। इन्होंने बोला है साउथ ईस्ट, यानी ये बोल दिया, ये बात तो गलत बोल दी, ये वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, इसलिए गलत हो जाएगा। तो सही स्टेटमेंट क्या होगा, ये होगा कि Pakistan is a neighbouring country to the north west of India. And last one is the southern part of India is called peninsula. मतलब इंडिया का जो सदर्न पार्ट है, देखो इंडिया का जो सदर्न वाला पार्ट है, यानी ये नीचे वाला पार्ट है, क्या हम इसको पेनिनसुला कहते हैं? जी बिल्कुल, हम इसको पेनिनसुला ही कहते हैं, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट भी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आंसर इन ब्रीफ, यानी अभी आपको ब्रीफ में आंसर लिखना है। तो क्वेश्चन है कि what problems did Brazil and India face after independence, यानी कि इंडिपेंडेंस के बाद, मतलब आजादी के बाद इंडिया और ब्राजील के सामने कौन-कौन सी परेशानियाँ आई, वो आप लोगों को यहाँ पर बताना है। तो आइए मैं आपको बताती हूँ इसका आंसर। देखो क्या होगा, India got its independence in the year 1947, हमें आज़ादी मिली थी 1947 में, ठीक है। उसके बाद हमने बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना किया, जैसे कि हमारे यहाँ पे तीन वॉर्स हुए और उसके बाद फेमाइन जैसी सिचुएशन भी आ गई थी, फेमाइन जैसी सिचुएशन, ठीक है, यानी जिसमें क्या हो जाता है, अकाल पड़ जाता है, खाने मतलब खाने को आ, खाना भी नहीं मिल पाता, वैसी सिचुएशन, ठीक है। एंड uh, फिर सिमिलर इश्यूज आफ्टर इंडिपेंडेंस, और uh, मतलब इंडिपेंडेंस के बाद और भी इसी तरीके के बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हमने क्या किया दोस्तों, फेस किया, ठीक है, समझ में आया। अच्छा, अब ये जो सेंचुरीज यहाँ पे लिखा हुआ है, प्लीज इसको यहाँ से बोलो तू हट जा, क्योंकि इसका कुछ मतलब नहीं है, ये अपने आप ही यहाँ पे आ चुका है। तो मैंने इसको कहा तू भाग यहाँ से, ठीक है, मैंने इसको यहाँ से हटा दिया। चलो सेंचुरीज का अभी कुछ काम नहीं है तो उसको मैंने हटा दिया और, और, और यहाँ पे मैंने फुल स्टॉप लगा दिया, ठीक है। चलो अब जरा हम ब्राजील के बारे में समझ लेते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा, Brazil gain its independence in 1822, यानी 1822 में इसको आज़ादी मिली और 1930 से लेकर के 1985 तक for more than a half century, यानी आधे सेंचुरी से भी ज़्यादा, it was under a populist military power, यानी कि मिलिट्री गवर्नमेंट, मतलब, मतलब जो मिलिट्री थी है ना, वही वहाँ पे शासन कर रही थी। And it has over overcome global financial difficulties in the late twenty century, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स इन लोगों ने फेस किए, हमारे इंडिया ने और ब्राजील ने। आप देख सकते हो इसका आंसर मैं आपको दिखा देती हूँ। देखो स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो, वरना इसकी पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगी। कहाँ पर मिलेगा, हमारे Telegram चैनल में मिलेगा, ज्वाइन कर लेना, और जो हमारा ऐप है वहां पर भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप लोगों को बता दूं कि आपका जो geography है ना दोस्तों, ये पूरा कंप्लीट हो चुका है, एक्सप्लेनेशन भी हो चुका है, क्वेश्चन आंसर्स भी हो चुके हैं, हो चुके हैं। तो बस अभी आपको पढ़ना है, पढ़िए अच्छे से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कि how are Brazil and India different from each other in terms of location, यानी location के हिसाब से अगर देखा जाए तो ब्राजील और ब्राजील और इंडिया कैसे एक दूसरे से अलग हैं, तो आप देखते हैं।
हम तुम अलग हैं, फर्क है, दोनों में कुछ ना कुछ फर्क है। चलो देखते हैं, देखते हैं। पहला पॉइंट कि Brazil is located in the northern, northern, southern and western hemisphere, यानी कि जो ब्राजील है ना दोस्तों वो कहाँ पे लोकेटेड है, तो इसका कुछ हिस्सा तो हमारे नॉर्दर्न वाले हेमिस्फीयर में आता है और इसका कुछ हिस्सा मेनली हिस्सा ये सदर्न वाले हिस्से में आता है, फिर वेस्टर्न हिस्से में यानी कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है ना, तो ये हो गया। और अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया जो है वो completely northern and eastern hemisphere में आता है, क्योंकि यहाँ पर हमारा इंडिया कहीं पर लोकेटेड है, तो वो नॉर्थ में है, मतलब नॉर्थ में है और ईस्ट में है ना, इसीलिए नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है। एंड ब्राजील कहाँ पे लोकेटेड है, in the northern part of continent of South America, यानी जो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है उसके नॉर्थ वाले हिस्से में ब्राजील लोकेटेड है। और अगर मैं इंडिया की बात करूं तो it is located in the southern part of the continent of Asia, यानी जो एशिया हमारा कॉन्टिनेंट है उसके साउथ वाले पार्ट में जो इंडिया है वो लोकेटेड है। तो इस प्रकार से दोनों अलग है in terms of, in terms of location, ठीक है। नेक्स्ट है describe the latitudinal and longitudinal extent of India and Brazil, मतलब इंडिया और ब्राजील का लॉन्गिट्यूडनल एंड लैटिट्यूडनल एक्सटेंट आप लोगों को बताना है। तो चलिए देखते हैं भाई। देखिए इंडिया के बारे में हम समझेंगे लैटिट्यूडनल एक्सटेंट। तो इंडिया के अगर मैं लैटिट्यूडनल एक्सटेंट की बात करूं तो ये हमारा, पहले हम लैटिट्यूड समझते हैं। तो इंडिया का मेन लैंड, मेन लैंड की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है, ये 8 degree 4 minute north latitude से लेकर के 37 degree 6 minute six minute north latitude तक फैला हुआ है। और रुको, ये मेन लैंड की बात चल रही थी। अब अगर, अगर हम एकदम इसके किनारे की southern most, most, southern most point की बात करेंगे तो वो है प्यारे बच्चों, वो कौन है, वो है हमारा Indira point, I think so, है ना। It is located on Nicobar island at the 6 degree 45 minute latitude. समझ में आया? तो देखो Indira point is the southern most point of India, India territory. It is located, located on Nicobar island at the 6 degree 45 minute latitude, ठीक है। फिर लॉन्गिट्यूड की हम बात करेंगे तो इसका एक्सपेंशन कितना है, तो ये देखो 68 डिग्री सेवन, सेवन मिनट ईस्ट से लेकर के 97 डिग्री 25, 25 मिनट ईस्टर्न तक फैला हुआ है। ब्राजील की अगर मैं बात करूँ तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सपेंशन, पहले लैटिट्यूडनल हम देख लेते हैं, तो वो है हमारा 5 डिग्री 15 मिनट नॉर्थ से लेकर के 33 डिग्री 45 मिनट, और लॉन्गिट्यूडनल अगर आप देखोगे तो 34 डिग्री 45, 45 मिनट वेस्ट से लेकर के 73 डिग्री 48 मिनट वेस्ट तक फैला हुआ है। तो ये तो सिंपल सा सवाल था भाई, ये मैंने आपको पढ़ाते टाइम भी बताया था, तो इसीलिए याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है longitudinal and latitudinal expansion of India and Brazil, ठीक है। Select the correct option, okay. India southern most point is known as, बोलो क्या है इंडिया का southern most point, which is Indira point. And these two countries in South America do not share their border with Brazil. कौन कौन से ऐसे कंट्री हैं साउथ अमेरिका के जो ब्राजील के साथ अपने बॉर्डर को शेयर नहीं करते हैं, तो वो है चिले एंड इक्वाडोर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि both the countries have republic type of government, बिल्कुल, यानी वहां पर वहीं के लोग शासन करते हैं, वो दूसरे कंट्री के अंडर में नहीं है, तो इसीलिए रिपब्लिक ऑफ भारत बोला था, रिपब्लिक ब्राजील बोला था, है ना।
फिर which of the following shape show the coastal part of Brazil correctly, यानी यहाँ पर देखिएगा ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, इसमें आप देख करके बताओगे कौन सा ऐसा पार्ट है जो ब्राजील के कोस्टल पार्ट को दिखा रहा है। तो बच्चे मुझे एक बात बताओ, ब्राजील यहाँ पर था, रुको, ब्राजील जब हमारा देश था, है ना, यहाँ पर था, तो उसका कोस्टल पार्ट किधर था, इस वाले साइड था या फिर इस वाले साइड, कुछ ऐसा बन, बनता हुआ आपको दिखाई देगा। यहाँ पे नॉर्थ, यहाँ पे था हमारा south Atlantic Ocean, north Atlantic Ocean, याद करो अच्छे से, है ना। तो ऐसा आपको जहाँ पर दिखाई दे उसी को टिक मार देना। बताओ कहाँ पे दिख रहा है, देखो ये ऐसा ना था, अरे ये तो पश्चिम की साइड इधर भी नहीं था, ये नॉर्थ वाले साइड नहीं, तो फिर ऐसा ही था ना, इधर northern Atlantic Ocean, southern Atlantic Ocean, तो ये वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट वाला आंसर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि which of the following shape show the coastal part of India correctly, यानी कौन सा ऐसा पार्ट है जो इंडिया के कोस्टल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो प्यारे दोस्तों इंडिया का कोस्टल पार्ट कुछ ऐसा है, वी शेप का है, है कि नहीं? वी शेप आपको कहाँ पे दिखाई दे रहा है, बोलो बोलो, ये काटो, ये भी काटो, ये, ये है आपका सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है कि considering hemisphere which shape correctly represent the hemisphere in which India lie, मतलब इंडिया जिस हेमिस्फीयर में आता है, है ना, तो कौन सा ऐसा शेप है जो उसको करेक्टली दिखा रहा है इंडिया के location को। तो बच्चे इंडिया का location जो है ना वो ये वाला अच्छे से दिखा रहा है, I think so, क्योंकि जो हमारा इंडिया है वो ईस्टर्न हेमिस्फीयर और नॉर्दर्न, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, तो इंडिया यहाँ पे आराम से आ सकता है, तो इसीलिए हम इसको सही मान सकते हैं, ठीक है। वैसे आपको एक बात बताऊं, वैसे एक बात बता रही हूँ, now listen carefully, एक मिनट, ओहो हाँ, आप सोचोगे मैं बता रही हूँ आपके मन में क्या आ रहा होगा, रुको, ये वाला तो गलत हो जाएगा, और ये साउथ है, इधर नॉर्थ है, है ना, मतलब ऊपर नॉर्थ, नॉर्थ और साउथ, तो इधर इंडिया तो आता नहीं है, गलत। ये साउथ को ऊपर कर दिया, नॉर्थ को नीचे कर दिया, है ना। आप सोच रहे होंगे कि अच्छा ये नॉर्थ मतलब इसको हम बोल देते हैं, नहीं, लेकिन फिर भी ये भी गलत हो जाएगा, ये साउथ है ये नॉर्थ है, ठीक है ना, तो इसीलिए गलत हो जाएगा। ओके, बात समझ में आई। वरना आप सोचो अगर ये नॉर्थ होता और ये साउथ होता ना दोस्तों, तो हम लोग इंडिया को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे उल्टा हो गया ना। आप सोचिए इसको घुमाएंगे तो क्या होगा, ये ऐसे हो जाएगा ऐसा, ठीक है, इसलिए ये बात भी गलत हो जाएगी, यही वाला आपका सही होगा, तो आप इसको टिक कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट है कि considering the hemispheres which correctly represent the hemisphere in which Brazil mainly lies. तो ब्राजील जहाँ पे, अ, कहाँ पे लाई करता है, कौन वो अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब ब्राजील जहाँ पे लाई करेगा, ठीक है, तो वो हम, अ, किसमें देख करके समझ सकते हैं। अम, उम, उम, देखो बता रही हूँ मैं आप लोगों को, I think so ये होगा क्या, रुको रुको रुको, ऐसे देखने दो, अ, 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 ये तो हम कैंसिल कर देंगे और ये वाला भी कैंसिल कर देंगे, बचता है ये, है ना, और बचता है ये, ठीक है। तो अगर मैं ब्राजील की बात करूं दोस्तों, तो मेरे ख्याल से तो फ़र्स्ट वाला इसका आंसर नहीं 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 फ़र्स्ट वाला गलत होगा। ठीक है फ़र्स्ट वाले में हमें यहाँ पे डाउट कैसे हुआ? क्योंकि इधर साउथ दे दिया, इधर नॉर्थ दे दिया। अगर यहाँ पे ऐसे दिए होता ना, देखो यहाँ पे नॉर्थ होता है, यहाँ पर साउथ होता, तब तो हमारी बात बात यहाँ पे बन जाती। यहाँ पे हम क्या करते, ब्राज़ील को दिखा देते, लेकिन भाई उल्टा दे दिया है। तो इस बात पर भी ध्यान दीजिएगा, जब एग्ज़ाम में क्वेश्चन आए तो आपको देखना पड़ेगा। तो इसीलिए यही आपका करेक्ट होगा, बाकी इसके अलावा और कुछ नहीं होगा, क्योंकि यहीं पर हमारा जो मेनली मेनली ब्राज़ील है वो आ जाएगा। बाकी इक्वेटर के थोड़ा सा ऊपर वाले पार्ट में आएगा, लेकिन मेनली बोला है ना तो ये होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें देखिएगा, ओहो खत्म, बस यहाँ पर हमारा ये जो चैप्टर नंबर टू था इसका क्वेश्चन आंसर होता है कंप्लीट, इसका एक्सप्लेनेशन भी हो चुका है। तो बस अभी पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Bye bye everyone.